Eight symptoms of awakened twin flames. बहुत छोटे मगर काम के वीडियो के साथ आज मैं थोड़ा सा लेट हो गया, माफ़ कीजिएगा, इसीलिए आपके सामने आई हूँ। आप कैसे जान पाएँगे कि आप अवेकन्ड TWINFLAME हैं? ट्विन फ्लेम्स की spiritual awakening ऑनगोइंग प्रोसेस है, जहाँ आप अपने स्पिरिचुअल नेचर को जान पाते हैं, अपने आप को जान पाते हैं। जब आप ये समझ लेते हैं कि आप यूनिवर्स का एक हिस्सा हैं, एक पार्ट हैं, तो आप में कुछ सिम्टम्स, कुछ चेंजिंग आने लगती है। तो चलिए सबसे पहले साइन से शुरू करते हैं कि आप एक अवेकन TWINFLAME हैं। फर्स्ट साइन, अब आपका पैनारो-, पैरानॉर्मल चीज़ों पर विश्वास बढ़ने लग जाएगा। पैरानॉर्मल चीज़ें मतलब मेटाफिजिकल स्टफ्स पर भरोसा करने लग जाएँगे। जैसे, जैसे अब आप जो इस दुनिया जहाँ से परे वैसी चीज़ें पर आपका विश्वास होने लगेगा। इसके साथ ही आप crystals, stone, reiki healing, energy या फिर कुछ ऐसा, ऐसी चीज़ें जो साइंस प्रूफ नहीं कर सकती, because educational world views usually can't answer spiritual questions. तो अब आप पैरानॉर्मल चीज़ों पर, मेटाफिजिकल चीज़ों पर आपको विश्वास होने लगेगा, जिसे ज़्यादातर लोग विश्वास नहीं कर पाते, पर आपका विश्वास होने लग जाएगा। अवेकन TWINFLAME की सेकेंड साइन है आपके क्राउन चक्रा में लगातार सेंसेशन होते रहना। क्राउन चक्रा में कांस्टेंट सेंसेशन होते रहना इसका क्लियर इंडिकेशन है कि आप यूनिवर्स से एनर्जी रिसीव कर लेते हैं। Crown chakra is work like an antenna. आपको लगेगा आपके बॉडी में कुछ एंटर किया है क्राउन चक्रा से होते हुए, which affect your mind and your feelings throughout the day. Third, third sign है आप एक अवेकन TWINFLAME है। कानों में लगातार बजिंग साउंड, जिसे ईयर रिंगिंग भी कहते हैं, ये किसी भी साउंड, ये कोई भी साउंड हो सकता है, बजिंग साउंड या किसी घंटी की आवाज़ या शंख की नाद या कुछ भी ऐसा जो लगातार ओम का बजते रहना या कुछ ऐसा ही। ये भी एक साइन है कि आप अवेकन TWINFLAME हैं। धीरे धीरे आप ईयर रिंगिंग को एंजॉय करने लगते हैं, अपने आप में ही खोने लग जाते हैं और आप अपने सॉलिट्यूड में जाकर ईयर रिंगिंग को सुनने लग जाते हैं और आप इसके साथ ही यूनिवर्स के साथ कनेक्ट करने लग जाते हैं। It's an indication You are mixing up with your soul. आप अपने सोल से ओपन अप हो रहे हैं, सोल के साथ मिक्स अप होना अब आपने शुरू कर दिया। This is also an indication. Fourth sign जानते हैं अवेकन TwinFlame, कभी-कभी स्ट्रेस एंड फटीग भी फील करते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप ड्रास्टिक ट्रांसफॉर्मेशन से होकर गुजर रहे हैं। Sometime you might feel you lose your balance, you also feel body sensation, कभी-कभी शिवरिंग भी एक्सपीरियंस करते हैं आप, जैसे कान का गर्म हो जाना या चीक्स एरिया में या आँखों के सामने ब्लरी विजन, कुछ ऑयली टाइप का आँखों के सामने आना। ये सारे सिम्टम्स हैं कि आप अवेकन TwinFlame है, पर ये कंडीशन ज़्यादा टाइम तक नहीं रहता, कुछ समय में आप फिर से अपने वापस प्रीवियस स्टेट में आ जाते हैं, बैलेंसिंग प्रीवियस स्टेट में आ जाते हैं। चलिए देखते हैं फिफ्थ साइन क्या है अवेकन TwinFlame का। फॉरगिव करना पसंद करेंगे आप, अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करना चाहेंगे आप, दूसरों के लिए आपके दिल में compassion and kindness and affection होगा। You always think positive for every person in any situation. Point six, awaken TwinFlame की सिक्स नंबर की साइन, डेथ को एक्सेप्ट कर लेते हैं आप very easily. You no longer afraid of death because death is only a transitional state. और आपको समझ में आने लगेगा आज जो है वो हमेशा के लिए नहीं रहने वाला। You begin to realise that a better life will come after life. अब आप ईश्वर के करीब अपने आप को फील करते हैं, आप समझने लग जाएँगे भगवान से ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं हो सकता। Sign number seven, signs and synchronicities को कभी भी अवेकन TwinFlame इग्नोर नहीं करते। उन्हें समझ में आने लगते हैं कि यूनिवर्स उन्हें क्यों साइन दिखा रहे हैं या सिंक्रोनिसिटीज क्यों उनके साथ बार-बार हो रहा है। कुछ ऐसा साइन जो आपको लगातार कांस्टेंट या कुछ ऐसे नंबर सिंक्रोनिसिटीज आपको अगर कंटिन्यूअस आपके सामने आ रहा है, इसका मतलब कुछ साइन है, यूनिवर्स आपको कुछ मैसेज देना चाहते हैं। As your soul becomes part of the universe, it can reach every corner of the universe through the spiritual world. ये साइन भले ही आपको क्रेजी लगे, पर ये सच है। It will truly happen to, to you if you have fully awakened TwinFlame. चलिए देखते हैं last but not the least sign, sign number eight क्या है। Last sign, you will not afraid of darkness. अब आपको किसी भी चीज का डर नहीं लगेगा, न तो लोनलीनेस न तो डार्कनेस। अंधेरे से हो सकता है अगर आप पहले डरते थे, डार्कनेस से डर अब नहीं लगेगा। अवेकन TwinFlame को डार्कनेस से डर खत्म हो जाता है, नहीं लगता, क्योंकि आपकी सोल एनलाइटेंड हो गई होती है। तो ऐसे में आप डार्कनेस से अगर भले डर जाया करते थे पहले, पर अब अवेकनिंग के बाद आपकी सोल जब फुली अवेकन्ड हो जाती है तो आपको मेटाफिजिकल क्रिएचर्स को समझने में आसानी हो जाती है और इवन आप उनसे फ्रेंडशिप कर लेते हैं या अगर कोई डार्क या नेगेटिव मेटाफिजिकल क्रिएचर या ऐसा कुछ रहे तो आप उनको, आपको देख के वो अलग दूर हटने लगते हैं क्योंकि आपकी सोल की लाइट, आपकी ऑरा इतनी पावरफुल हो चुकी होती है कि वो आपके सामने टिक नहीं पाते। And this is not crazy sign at all, ये हंड्रेड परसेंट होता है। ये आप अगर अवेकन TWINFLAME है, आप डार्कनेस से बिल्कुल भी नहीं घबराएंगे। तो ये थी eight symptoms of awakened TWINFLAME। क्या आप इसमें आते हैं? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर कुछ भी नहीं आपको लिखना है, सिर्फ रेजोनेट कर दीजिएगा, मैं समझ जाऊंगी मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स कितने अवेकन्ड हुए हैं। God bless you with immense blessings and best wishes and बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मेरी तरफ से भी ब्लेसिंग्स आप सभी मेरे व्यूअर्स को, मेरे सब्सक्राइबर्स को। बहुत खुश रहिए, ज़िंदगी में आगे बढ़िए, अपनी जर्नी को कंप्लीट करें। फर्दर गाइडेंस या पर्सनल सेशन या पर्सनल रीडिंग चाहिए तो मेरा नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आप मुझे मैसेज करके मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। Thank you very much. आज के लिए इतना ही। बहुत खुश रहिए। ओम नमः शिवाय।